Hello guys, welcome to abroad job with Sakshi. Guys, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं माल्टा की एक ऐसी इमिग्रेशन एजेंसी के बारे में जिस इमिग्रेशन एजेंसी को कांटेक्ट करके आप आराम से माल्टा जा सकते हैं और वहां जा करके लाखों रुपए कमा सकते हैं। गाइस, आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज मैं जिस इमिग्रेशन एजेंसी के बारे में आपको बताने वाली हूँ, इन्होंने बहुत सारे लोगों को माल्टा में माइग्रेट किया है और वहाँ पर जॉब्स दिलवाई हैं। तो गाइज, आप खुद से अप्लाई कर करके थक गए हैं तो एक बार इस इमिग्रेशन एजेंसी को कॉन्टैक्ट करिए और इनकी मदद से माल्टा जाइए और वहां जाकर के लाखों रुपए कमाइए। तो गाइज, इसीलिए वीडियो के एंड तक जरूर देखिएगा और किसी भी इंफॉर्मेशन को मिस मत करिएगा। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो गाइज, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि माल्टा हमेशा से डिमांड में था, है और रहेगा। गाइज, इस इमिग्रेशन एजेंसी में आपको बहुत सारी सेक्टर्स की जॉब्स अवेलेबल मिल जाएंगी, जैसे कि जनरल लेबरर की जॉब्स हैं, आपको यहाँ पर शेफ की जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी, हाउस कीपिंग की जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी, क्लीनर की जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी, फूड एंड बेवरेजेस की जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी और भी बहुत सारी जॉब्स अवेलेबल है गाइज इस इमिग्रेशन एजेंसी में, जिन जॉब्स के लिए आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं और इस इमिग्रेशन एजेंसी को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो गाइज, चलिए देर ना करते हुए मैं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन पर लेकर के जाती हूँ और वहीं से पूरा प्रोसेस दिखाती हूँ कि कैसे आप इस इमिग्रेशन एजेंसी को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज चलिए चलते हैं।
गाइस, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, अभी आप लोग W W I C S recruitment services के ऑफिशियल वेबसाइट पेज पर हैं। गाइस, ये बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट एजेंसी है जो कि आपको माल्टा जाने में हेल्प करेगी। देख सकते हैं यहाँ पर आपको माल्टा वर्क परमिट का पूरा प्रोसेस देखने के लिए मिलेगा। गाइस, यहाँ पे माल्टा क्विक फैक्ट्स में लोकेशन देख सकते हैं, कैपिटल देख सकते हैं, पॉपुलेशन दिया गया है, लैंग्वेज में इंग्लिश एंड माल्टीज दिया गया है, types of work visa available to foreign workers in Malta भी बताया गया है कि कौन सा आप मतलब कि किस टाइप का वर्क वीज़ा ले सकते हैं आप। अवेलेबल जॉब्स यहाँ पर आपको शो हो रहे हैं, जिसमें जनरल लेबरर की जॉब्स है, क्लीनर की जॉब्स है, फूड डिलीवरी की जॉब्स है। गाइज, यहाँ पे कंस्ट्रक्शंस वर्कर से रिलेटेड आपको जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी, फूड एंड बेवरेजेस की जॉब है, house keeping, kitchen and many more, मतलब कि और भी यहाँ पर बहुत सारी जॉब्स अवेलेबल है जिन जॉब्स में आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे requirement to obtain a work visa in Malta, अगर आपको माल्टा का वर्क वीज़ा चाहिए तो आपको क्या क्या रिक्वायरमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। एक वैलिड पासपोर्ट की ज़रूरत पड़ने वाली है, ट्रैवल मेडिकल इंश्योरेंस की ज़रूरत पड़ेगी, एक एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए कंपनी के साथ में माल्टा में, और प्रूफ ऑफ एकोमोडेशन आपको शो करना पड़ेगा कि आपके अकाउंट में इतना बैंक बैलेंस है जिससे आप माल्टा में जा कर के थोड़ा समय बिता पाएँ। फिर एक evidence of sufficient financial means को सबमिट करना होगा। गाइज, यहाँ पे रेलिवेंट वर्क एक्सपीरियंस शो करना होगा, अपडेटेड रेज्यूमे आपको सबमिट करना होगा। Candidate should be currently working, आपको मतलब आप करेंटली कहीं वर्क कर रहे होंगे तो आप आराम से वर्क वीज़ा ले सकते हैं। तो यहाँ पे कोविड नाइन्टीन फुली वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर शो करना है। गाइज, यहाँ पर देख सकते हैं किस टाइप का वैक्सीनेशन आपने लिया है वो भी यहाँ पे मेंशन है। फिर resident document for application residing outside their home country. फिर वर्क परमिट का प्रोसेस आप कैसे क्लियर कर सकते हैं, स्टेप वन में देख सकते हैं, complete document will be presented to the employer in Malta for screening. फिर आपका आप पहले डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे, जैसे रेज्यूमे सबमिट करेंगे, उसके बाद वो इंटरव्यू कंडक्ट करवाएंगे स्काइप पे। अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं, after the selection job offer will be issued by the employer के द्वारा आपको जॉब ऑफर मिलेगा। स्टेप फोर में गाइस जॉब ऑफर मिलने के बाद आपको जो एप्लीकेंट है एडिशन डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद एम्प्लॉयर को, वो आपका जो एम्प्लॉयर है वो माल्टा में वर्क परमिट के लिए अप्लाई कर देगा। यहाँ पे लिखा है to apply for work permit in Malta by the employer के द्वारा छः से आठ वीक में प्रोसेसिंग टाइम लगेगा आपका वो वर्क परमिट तैयार होने में। जब वर्क परमिट इशू हो जाएगा गाइस, फिर आपको letter of approval is valid for 180 days के लिए आपको लेटर ऑफ अप्रूवल मिल जाएगा जो कि वैलिड रहेगा सिर्फ 180 डेज़ के लिए। फिर वीज़ा के लिए फाइल कर सकते हैं जिसमें एडिशनल डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होगा वीज़ा फाइलिंग के लिए। फिर लेटर ऑफ अप्रूवल यहाँ पे सबमिट करना है जो कि आपको वर्क परमिट इशू हुआ है वही लेटर ऑफ अप्रूवल यहाँ पर आपको वीज़ा फाइलिंग के सब टाइम में सबमिट करना है। फिर all copies of document first copies को सबमिट करना है। स्टेप वन में आपको इनिशिएट करना है appointment procedure of VFS Malta embassy जा करके आपको सारे प्रोसेस क्लियर करवाने हैं, बुक एकोमोडेशन करवाना है, अपना टिकट बुक करवाना है, अप्लाई फॉर द वीज़ा कर देना है। वीज़ा रिसीव करने के बाद आप पाँच से छः मंथ के एवरेज में माल्टा जा कर के काम कर सकते हैं। नीचे की तरफ स्क्रॉल करिएगा तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा है डब्ल्यू आई सी एस के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन कि कब से काम करते हुए आ रही है, कैसे ये मतलब सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है। यहाँ पे टेस्टिमोनियल्स दिया हुआ है, कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन है गाइस, फ़ोन नंबर दिया गया है। यहाँ पर डायरेक्टली आप फ़ोन नंबर से भी कांटेक्ट कर सकते हैं इन्हें, डायरेक्टली इनके ईमेल पर आप एक ईमेल पर मतलब मैसेज करके इन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं, इनकी सर्विसेज ले सकते हैं। फॉलोअर्स में फेसबुक, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, ट्विटर ये सारा लिंक्स दिया गया है। यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डाल करके सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। ऊपर की तरफ स्क्रॉल करके देख सकते हैं गाइज, इन्होंने आपको पूरा प्रोसेस बताया कि कैसे आप माल्टा के वर्क परमिट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगी, ये सारी इन्फॉर्मेशन इन्होंने आप लोगों को बता दिया है। तो आप डायरेक्टली इन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं इनके ईमेल आईडी के द्वारा। गाइज यहाँ पर देख सकते हैं पोलैंड का वर्क वीज़ा भी दिया जा रहा है, वर्क परमिट का प्रोसेस बताया जा रहा है और भी यहाँ पर ये सर्विसेज दूसरी दूसरी कंट्रीज़ के प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो गाइज देर मत करिए, जल्दी से इस रिक्रूटमेंट एजेंसी को कॉन्टैक्ट करिए और माल्टा जाइए।
तो गाइस जैसा कि आपने देखा कि कितना सिंपल प्रोसेस है, आपको इस रिक्रूटमेंट एजेंसी के ऑफिशियल वेबसाइट पेज पर जाना है, आप डायरेक्टली वहीं से जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आराम से इस रिक्रूटमेंट एजेंसी को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो गाइस देर मत करिए, जल्दी से अपना एक यूरोपास फॉर्मेट का सीवी और cover letter बनवा करके तैयार करवा लीजिए। गाइस अगर आप हमारी हेल्प लेना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट करिए, हमारी टीम आपको एक प्रोफेशनल यूरोपास फॉर्मेट का सीवी और cover letter बना के प्रोवाइड करेगी। गाइस अगर आपको हमारी ये यूजफुल इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। गाइज अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you, tata.